हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज जो बर्फ़ी बनाई हूँ ना, बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनी है। देखिए, आज कच्चे सिंघाड़े से बर्फ़ी बनाएँगे। सिंघाड़े को इस तरीके से छील लेंगे। इस तरीके से सिंघाड़े को छीलेंगे तो बहुत आसानी से छिल जाएगी। पहले दोनों तरफ़ के कांटे हटा दें, फिर बीच में इस तरीके से काटें। जिस तरीके से मैं छील रही हूँ, उसी तरीके से छीलें। बहुत आसानी से सारे सिंघाड़े छिल जाएँगे। अब सिंघाड़े को धो लेंगे। एक मिक्सर जार लिए हैं, उसमें सिंघाड़े को पीस लेंगे। देखिए, सिंघाड़ा हमारे पीस गई है। बिना पानी डाले हुए पीसेंगे। सिंघाड़े में पहले से ही पानी रहती है। अब चलिए इसके बर्फ़ी बनाएँगे। एक चम्मच घी डालेंगे। जो बैटर पीस कर रखे थे उसको डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनेगी फ्रेंड। एक बार इस तरीके से बना कर देखिएगा। अगर हमारे वीडियो अच्छी लगी फ्रेंड तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे ना तो चिपक जाएगी। दो चम्मच ताज़ी दूध की मलाई डालेंगे। आधा कटोरी दूध डाले हैं। आधा कटोरी शक्कर भी डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसको चलाते रहे ना तो चिपकने लगेगी। कूटी हुई दो इलायची डाल दिए हैं। अब इसको पूरा पानी जो है, दूध है, जो सब सुखा लेंगे। जब तक कढ़ाई बैटर नहीं छोड़ने लगेगी, जब तक इसको सुखाएँगे। देखिए कितना अच्छे से कढ़ाई अपनी बैटर छोड़ रही है। अब गैस को बंद कर देंगे। चलिए बर्फ़ी बनाते हैं। जिस बर्तन में बर्फ़ी जमाएँगे उसमें थोड़ा सा घी लगा लेंगे। थोड़े से कटे हुए बादाम डाल दिए हैं। सारे बैटर को इसमें निकाल लेंगे। इस तरीके से चिकने कर लेंगे। हाथ में थोड़ा सा घी लगाकर भी चिकना कर लेंगे।
ठंडा होने के बाद बर्फ़ी के आकार देंगे। बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनती है। इस तरीके से एक बार बर्फ़ी ज़रूर बना कर देखें। अभी मार्केट में बहुत ही सिंघाड़े आ रहे हैं कच्चा। कुछ भी मीठा खाने का मन हो झट से बना लें। देखिए कितनी ही बर, अच्छी बर्फ़ी बनी है। इस तरीके से बर्फ़ी आप सब बना के खाए हैं कि नहीं फ्रेंड, कमेंट करके हमें बताएँ। देखिए देखने में भी बहुत खूबसूरत लग रही है, खाने में और भी टेस्टी लगेगी।